आज जिस केस के बारे में मैं बात करूंगा उसमें ना सिर्फ एक परिवार बल्कि पूरा का पूरा देश सड़कों के ऊपर था और लिटरली इसके अंदर एक बहुत ही अहम भूमिका एक खास चीज की रही जिससे हम भी आज बहुत ज़्यादा परेशान हैं। लिटरली आप इस केस के बारे में जब जानेंगे तो यकीन नहीं कर पाएंगे कि ऐसा कुछ भी हो सकता है। बट अपनी स्क्रीन पर चल रही इस वीडियो के नीचे मौजूद छोटे से लाइक बटन से थोड़ा झुककर पूछिए कि हाँ भाई तेरे साथ क्या चल रहा है। लिटरली वो आपको सब कुछ बताएगा। अगर नहीं बताए तो भी उसको दबा दें, अगर बताए तो भी दबा दें। साथ ही सब्सक्राइब बटन के ऊपर भी क्लिक कर दें, कमेंट्स में पिक में लिख दें ताकि आने वाली वीडियो में मैं आप में से ही किसी को शाउट आउट दे दूं। Let's dive in. 14 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे के दिन शाम को तकरीबन 4 बजे ताइवान में रहने वाली बिंग बिंग नाम की ये महिला अपनी गाड़ी चलाकर अपने ऑफिस से अपने घर पहुंची और घर पहुंचते ही उसको उसका घर का दरवाजा खुला हुआ मिलना चाहिए था, बट उसके घर का दरवाजा बाहर से अभी तक लॉक था। तो जैसे ही उसने गाड़ी में बैठकर अपने घर के दरवाजे को देखा तो वो बहुत ज़्यादा हैरान। क्यों? क्योंकि उसकी बेटी अभी तक स्कूल से वापस आ जानी चाहिए थी और उसको घर का दरवाजा खोल लेना चाहिए था, लेकिन अभी भी घर का दरवाजा लॉक था। इसका मतलब ये था कि बिंग बिंग की बेटी साओयन अभी तक वापस नहीं आई और ये चीज बिंग बिंग को बहुत अजीब लगी। वो अपनी गाड़ी से उतरी, घर के चारों तरफ देखने लगी, लेकिन उसको अपनी 16 साल की बेटी साओयन कहीं भी दिखाई नहीं दी। असल में इस बिंग बिंग नाम की महिला का असली नाम, मुझे प्रोनाउंसिएशन उसकी नहीं आ रही तो मैं वो आपको टेक्स्ट में लिख कर दिखा देता हूं। और लोग जो पूरा देश इस महिला को बिंग बिंग नाम से जान रहा था, असल में बिंग बिंग नाम की महिला सन 1973 यानी कि 1973 में पूरे ताइवान के अंदर फेमस हुई, जब उसने एक टीवी शो के अंदर एक खिताब जीता था और उसी खिताब की बदौलत बिंग बिंग पूरे देश के अंदर एक सुपरस्टार बन चुकी थी। और सुपरस्टार बनते ही वो Japan गई 1975 में और वहीं जाकर अलग-अलग टीवी शोज के अंदर काम करने लगी। बट 1976 का टाइम आते आते बिंग बिंग को वहीं Japan का ही रहने वाला रेसलर प्लस एक्टर इकी नाम का ये बंदा वहां पर मिल चुका था और इन दोनों की जैसे ही आपस में आंखें लड़ी, दोनों की आंखें चार हो चुकी थी और चार होते ही दोनों ने जल्दी ही शादी भी कर ली। और 1980 का टाइम आते आते इन दोनों से ये बिंग बिंग की लड़की यानी कि साओयन पैदा हो चुकी थी। बट जैसे ही साओयन पैदा हुई उसके कुछ ही टाइम बाद से इन दोनों के बीच में आपस में खटपट रहने लगी, यानी कि बिंग बिंग और इस इकी की आपस में नहीं बनी। इन दोनों ने जल्दी ही तलाक लेने का सोचा और जैसे ये दोनों वहां Japan में तलाक लेकर अलग हुए, उसी टाइम पर बिंग बिंग ने अपनी बेटी साओयन को अपने साथ उठाया और सीधा वहां से उड़कर वापस ताइवान आ चुकी थी, क्योंकि उसे पता था कि ताइवान में उसका करियर पहले से ही बहुत अच्छा चल रहा है, लोग उसको जानते हैं, अब वो यहाँ Japan में रहकर करेगी भी क्या। तो वापस ताइवान में आकर बिंग बिंग ने अपना मॉडलिंग का करियर वापस शुरू किया और मॉडलिंग के साथ साथ वो काफी सारे और भी शोज के अंदर काम कर रही थी और बहुत सारे लोग यानी कि लगभग पूरा देश ही अब बिंग बिंग को जानता, लोग उसको उसके असली नाम से ज्यादा बिंग बिंग के नाम से बुला रहे थे। और साथ ही ना सिर्फ बिंग बिंग बल्कि उसकी बेटी की भी अब बहुत बड़ी पहचान बन चुकी थी, पूरा देश उनको जान रहा था। बेशक बिंग बिंग ने इस टीवी इंडस्ट्री के अंदर रहते हुए बहुत मोटा पैसा कमाया, लेकिन दोबारा उसने शादी करने के बारे में नहीं सोचा। वो अपनी बेटी के साथ अकेले इस बहुत बड़े विला के अंदर जो ताइपे में मौजूद है, इसी विला के अंदर अकेले अपने बेटे के साथ रह रही थी। इन दोनों की जिंदगी अच्छी खासी चल रही थी। दिन आ चुका था 14 अप्रैल उन्नीस सौ का, यानी कि अब तक बिंग बिंग की बेटी यानी कि साओयन 16 साल की हो चुकी थी। और जैसे ही 14 अप्रैल के दिन सुबह सुबह साओयन अपने कमरे में उठी, वो बाहर निकलकर अपनी माँ से मिली, स्कूल के लिए तैयार हुई, उसको जल्दी अब स्कूल के लिए निकलना था, नाश्ता वाश्ता करके अपना बैग उठाकर स्कूल के लिए घर से बाहर निकल चुकी थी। और अपनी बेटी को स्कूल भेजने के बाद बिंग बिंग भी अपने घर से बाहर निकले, अपनी गाड़ी उठाकर सीधा अपने ऑफिस गई। और शाम को तकरीबन चार बजे डेली की तरह जैसे वो अपने घर पर वापस आई, उसको हर रोज की तरह अपने घर का दरवाजा खुला हुआ नहीं मिला। और ये चीज बिंग बिंग को बहुत अजीब लगी कि उसकी बेटी ने अभी तक स्कूल से वापस आकर घर का दरवाजा क्यों नहीं खोला, क्या वो अभी तक वापस आई भी है या नहीं। बिंग बिंग ने अपने घर के चारों तरफ घूम कर भी देखा कि कहीं उसकी लड़की घर के आसपास मौजूद ना हो या फिर आस पड़ोसियों के पास ना गई हो, लेकिन बिंग बिंग की लड़की यानी कि साओयन उसको कहीं भी दिखाई नहीं दी और ना ही उसकी किसी को खबर थी। तो तुरंत ही यहाँ बिंग बिंग ने अपने घर का दरवाजा खोला, अंदर गई, अंदर जाकर ढूंढने लगी कि क्या पता वो यहाँ घर में ही मौजूद हो और मैं उसको बाहर ढूंढती रहूं। पूरा घर अच्छे से देखने के बाद भी बिंग बिंग को अपनी लड़की साओयन कहीं भी दिखाई नहीं दी। और तभी उसके ड्राइंग हॉल में रखा हुआ वो टेलीफोन यानी कि लैंडलाइन बजा और जल्दी ही भागते हुए सीधा बिंग बिंग उस लैंडलाइन पर गई। उसने फोन उठाया और सामने से एक बहुत ही अजीब सी आवाज आई और इस आवाज ने, इस कॉल ने बिंग बिंग को पूरे तरीके से हिला कर रख दिया। जी हाँ, ये जो कॉल करने वाला बंदा था इसने फोन उठाते ही बिंग बिंग को गालियां देनी शुरू करी और बस यही कहा कि तुम्हारी बेटी मेरे पास है और अगर इसको जिंदा देखना चाहती हो तो तुरंत घर से बाहर जाओ और वहां पर एक गिफ्ट तुम्हारे लिए रखा हुआ है, उस गिफ्ट को जाकर खोलो, उसके अंदर तुमको सबूत मिल जाएंगे। और इतना कहकर उसने तुरंत ही फोन कट कर दिया। और बिंग बिंग अभी सोच भी नहीं पा रही थी कि आखिर वो क्या सुन रही है और जो सुन रही है वो सच है भी या नहीं। बिंग बिंग तुरंत उस फोन को रखकर बाहर की तरफ भागी, बाहर ढूंढने लगी कि आखिर वो क्या चीज रखी हुई है जिसके अंदर वो सबूत है कि हाँ उनकी लड़की साओयन इन आदमियों के पास है जिन्होंने अभी फोन किया है। बिंग बिंग को वहां सामने झाड़ियों के अंदर रखा हुआ, जो उसने बाहर पौधे लगा रखे थे, उन्हीं पौधों के अंदर रखा हुआ एक गिफ्ट बॉक्स मिला। और जैसे ही बिंग बिंग ने उस गिफ्ट बॉक्स को खोला उसके अंदर एक लंच बॉक्स मौजूद था और ये लंच बॉक्स किसी और का नहीं बल्कि साओयन का ही था जो अपने साथ वो डेली स्कूल लेकर जाया करती थी। तो जैसे ही यहाँ बिंग बिंग ने उस लंच बॉक्स को भी खोला तो उसके अंदर एक लेटर मौजूद था और ये लेटर किसी और ने नहीं बल्कि उसकी ही बेटी साओयन की हैंडराइटिंग में लिखा हुआ था, मतलब कि ये साओयन ने ही लिखा था। उसके अंदर लिखा हुआ था कि मॉम मुझे प्लीज बचा लीजिए, मुझे इन लोगों ने उठा लिया है और ये अभी मुझसे पाँच मिलियन यूएस डॉलर्स की डिमांड कर रहे हैं और बिल्कुल भी पुलिस को ये बताना मत कि मेरे साथ क्या हुआ है वरना ये मुझे मार डालेंगे, प्लीज मुझे बचा लो, ये दोबारा आपको फोन करेंगे, इनके फोन की वेट करना। बस यही उस लेटर के अंदर लिखा हुआ था। और ये लेटर पढ़ते ही सोच कर देखे एक माँ के ऊपर क्या बीत रही होगी जिसकी सोलह साल की बेटी, जो सिर्फ यही दो लोग यानी कि परिवार के अंदर बचे हुए हैं और उन्हीं दो लोगों में से एक का किडनैप हो जाए और उस माँ के ऊपर क्या बीत रही होगी जिसकी सोलह साल की लड़की किडनैप हो चुकी थी। बिंग बिंग ने जैसे ही वो लेटर पढ़ा वो उस लेटर को फोल्ड करके वापस उसी लंच बॉक्स में रखने वाली थी, बट उसका ध्यान गया कि इस लंच बॉक्स के नीचे भी कुछ मौजूद है। तो जैसे ही बिंग बिंग ने उस लंच बॉक्स में से वो जो खाने वाले डब्बे होते हैं उन डब्बों को बाहर निकाला तो लिटरली नीचे लाल लाल कुछ पड़ा हुआ था, वो भी लिपटा हुआ। और जैसे ही उसने उस कपड़े को उठाकर देखा, उस कपड़े को खोलकर देखा, उसके अंदर एक छोटी उंगली थी, हमारे हाथ की जो सबसे छोटी उंगली होती है, और ये छोटी उंगली किसी और की नहीं, बिल्कुल सही सोचा आपने, साओ येन की ही थी, जो इन लोगों ने प्रूफ के साथ इस लंच बॉक्स के अंदर काट कर भेजी थी। इसके अलावा साओ येन के तीन फोटोज जिसके अंदर अलग-अलग पोजीशंस में उसको बांधा गया था, उसके दोनों हाथ पीछे की तरफ बंधे हुए थे, दोनों पैरों को भी पीछे की तरफ उठाकर हाथों से ही बांधा हुआ था, और लिटरली बेचारी साओ येन जमीन के ऊपर पड़ी हुई थी, उसके मुंह में कपड़ा ठूसा हुआ था। और यही तीन फोटोज प्रिंट करके उसी लंच बॉक्स में इस लेटर के साथ बिंग बिंग के पास भेजे गए थे। बिंग बिंग तुरंत भागती हुई वापस अपने घर में गई। उसने लैंडलाइन पर 110 नंबर डायल किया। असल में ताइवान का जो इमरजेंसी नंबर है वो 110 है, जैसे अपने यहाँ पर पुलिस को बुलाने के लिए 100 नंबर डायल करते हैं, वहाँ पर 110 डायल किया जाता है। तो उसने तुरंत ही लैंडलाइन पर 110 डायल किया, पुलिस वालों को सब कुछ बताया। ये चीज़ बिंग बिंग के माइंड में थी कि यहाँ उन किडनैपर्स ने कहा है कि पुलिस वालों को इन्वॉल्व मत करना। ये चीज़ उसके माइंड में थी कि अगर वो पुलिस वालों को इन्वॉल्व कर रही है तो उसकी बेटी की जान को खतरा हो सकता है। बट उसको माइंड में ये भी था कि अगर वो उनको पैसा दे भी देगी तो इस बात की क्या गारंटी है कि वो उसकी बेटी को सही सलामत लौटा देंगे, या फिर इस बात की भी क्या गारंटी है कि अभी तक उसकी बेटी जिंदा भी है या नहीं। एक घंटे के अंदर पुलिस वालों की तीन गाड़ियां बिंग बिंग के विला पर पहुंच चुकी थी और इतनी पुलिस वालों को देखकर अब आपको भी पता है कि इन पुलिस वालों के साथ एक चीज़ और फ्री में आती है और वो है मीडिया वाले। लिटरली इन पुलिस वालों की गाड़ियां देख देखकर इन पुलिस वालों से ज़्यादा तो बाहर मीडिया वालों के लोग खड़े थे अपना अपना कैमरा ऑन करके, और उनको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर बिंग बिंग के घर के बाहर इतनी सारी पुलिस क्या कर रही है, जरूर कुछ तो मैटर है, कुछ तो हुआ है, जानना पड़ेगा क्या हुआ है। तो जैसे ही ये चीज़ पुलिस वालों ने जाकर बिंग बिंग के साथ डिस्कस करी कि क्या हुआ है, बिंग बिंग ने सारा मैटर पुलिस वालों को बताया, तो पुलिस वालों को सिर्फ एक ही डर था कि यहाँ ये इन मीडिया वालों को ये चीज़ पता नहीं लगनी चाहिए कि आखिर बिंग बिंग के साथ क्या हो रहा है, उसकी बेटी के साथ क्या हो रहा है। अगर इनको पता लगी तो ऑब्वियसली ये लोग खबर टीवी पर चला देंगे, अखबारों में छाप देंगे और इस बात की खबर सीधा उन किडनैपर्स तक पहुंच जाएगी कि हाँ अब इसमें मीडिया भी इन्वॉल्व हो चुकी है, पुलिस वाले भी इन्वॉल्व हो चुके हैं और वो साओयेन को जरूर नुकसान पहुंचाएंगे। पुलिस वालों ने बाहर मौजूद सारे मीडिया वालों के एक एक पर्सन को अपने पास बुलाया, इस घर के अंदर ही बुलाया और उन सभी को असली मैटर बता दिया कि ये असली चीज़ है, तो तुम इस मामले की नाजुकता को समझ सकते हो, तो प्लीज़ हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, या बिंग बिंग भी उन सबके सामने हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रही थी कि हमारी मजबूरी है कि हम इस चीज़ को पब्लिक नहीं कर सकते, वरना मेरी बेटी को जान का खतरा हो सकता है, वो उसको मार डालेंगे, तो तुम सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस खबर को मत चलाना, कहीं भी पब्लिश मत करना, किसी को मत बताना, अभी तुम यहां से दफा हो जाओ और बाद में आना, फिर कभी देखेंगे जब मेरी बेटी सही सलामत मेरे पास आ जाएगी तब देखेंगे इस खबर के बारे में क्या करना है। ये लोग इन बातों को सुनकर ऑब्वियसली मीडिया वाले वहां से जा चुके थे, लेकिन अब आपको पता है कि इन लोगों के पेट के अंदर कोई भी बात नहीं पचती ये जो खाते हैं वही हक देते हैं। इन्होंने जो बात यहाँ पर खाई, जो खबर खाई, वो जाकर अपने अपने ग्रुप्स के अंदर हक दी। अब जैसे ही इन्होंने सारी खबर हगी, अब लोगों के अंदर, इन मीडिया वालों के अंदर आपको पता है कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। इन लोगों के अंदर तो इतनी ज़्यादा मारामारी है कि होने से पहले ही ये लोग छाप देते हैं। अब ये तो चीज़ हो चुकी थी तो ऑब्वियसली क्यों ना छापे, लेकिन फिर भी मैं तो हैरान हूं कि इन लोगों ने बारह दिनों तक किस तरीके से वेट किया इस खबर के ना छापने का। बट बारह दिनों तक ये लिटरली इनका प्रेशर कुकर फटने वाला था। बारहवें दिन ना सिर्फ वहां एक अखबार ने बल्कि पूरे के पूरे देश ने ना सिर्फ अखबार के अंदर बल्कि टीवी के अंदर भी हेडलाइंस चला दी कि हाँ, बिंग बिंग की ये जो एक्टर मॉडल बिंग बिंग है, इसकी लड़की साओयन किडनैप हो रखी है और वो भी काफ़ी लंबे टाइम से, इतने दिनों से किडनैप हो रखी है और पुलिस वाले अभी तक कुछ भी नहीं कर पाए, उनका ना ही कोई कॉन्टैक्ट हो पाया है किडनैपर्स के साथ, वो ना ही ट्रेस कर पाए हैं कि आखिर साओयन कहाँ पर है। अभी तक तो कुछ भी नहीं हुआ। जिस दिन ये खबर अखबार में छपी उस दिन से तो फिर देश के सारे के सारे बड़े बड़े जर्नलिस्ट, बड़े बड़े पत्रकार बिंग बिंग के घर के बाहर खड़े रह रहकर सिर्फ वेट कर रहे थे कि एक झलक बिंग बिंग की मिल जाए, उसे दो तीन सवाल करने का मौका मिल जाए तो उनका न्यूज़पेपर चल जाएगा, उनका चैनल चल जाएगा। वो बस वेट में थे कि कब वो बिंग बिंग से मिलेंगे, कब वो पुलिस वालों से मिलेंगे, कब उनको कोई नई जानकारी मिलेगी। सॉरी, मैंने पिछली कुछ लाइनों में बारह दिनों तक बोल दिया। लिटरली इन मीडिया वालों ने सिर्फ बारह घंटों का वेट किया था। जब वो पुलिस वालों से पहली बार मिले थे तो पुलिस वालों ने इनको कहा था कि मत बताना, इन्होंने सिर्फ बारह घंटों का वेट किया और बारह घंटों बाद ही वो खबर ना सिर्फ अखबार के अंदर बल्कि हर न्यूज़ चैनल के ऊपर चल रही थी। खैर, किडनैपिंग के दो दिनों बाद यानी कि सोलह अप्रैल की दोपहर को एक बार फिर से बिंग बिंग के घर का लैंडलाइन बजा। ये फोन किडनैपर्स का ही था। बिंग बिंग ने तुरंत भागकर वो फोन उठाया और पूछने लगी कि हेलो हेलो हेलो, कौन है कौन है। सामने से वही एक और बहुत ही गहरी सी दबी हुई आवाज़ आई कि क्या पैसा रेडी हो चुका है। पुलिस वाले भी सामने खड़े थे। पुलिस वाले जो भी इस कॉल पर चल रहा था वो सब सुन रहे थे। उन्होंने बिंग बिंग के फोन को टैप किया हुआ था। तो पुलिस वाले पहले ही बिंग बिंग को समझा चुके थे कि तुमको ज्यादा से ज्यादा लंबे टाइम तक किडनैपर से बात करनी है ताकि वो इन किडनैपर्स की एग्जैक्ट लोकेशन का पता लगा सके। लेकिन ये चीज जो पुलिस वालों को पता है, ये चीज किडनैपर्स को भी तो पता है। वो भी बहुत शातिर, उन्होंने जस्ट पहले सीधा ना हाय हेलो कुछ नहीं पूछा, सीधा पूछा कि हाँ भाई बताओ पैसे रेडी हैं। यहाँ बिंग बिंग ने कहा कि क्या मेरी बेटी अभी तक जिंदा भी है या तुमने उसको मार डाला, ये जो खबरें चला रखी हैं ये तो तुमने सारी देख ही ली होंगी। तो यहाँ सिर्फ उन किडनैपर्स ने कहा तो चलो तुम भी खबर ही सुन लो। और खबर में पीछे आवाज आ रही थी साओयन की, जो अपनी ही खबर न्यूज़पेपर के अंदर पढ़ रही थी। और ये आवाज सुनते ही बिंग बिंग रोने लगी और इतनी ही देर में वापस फिर से उस किडनैपर ने फोन कट कर दिया। बेशक उसको पता था कि अगर वो ज़्यादा लंबे टाइम तक रहेगा तो पुलिस वाले उसकी लोकेशन ट्रेस कर लेंगे और उसने आगे कोई बात नहीं करी। अब पुलिस वाले उसकी लोकेशन ट्रेस नहीं कर पाए। सत्रह अप्रैल के दिन एक बार फिर से किडनैपर्स ने फ़ोन किया बिंग बिंग को और यही पूछा कि क्या पैसा रेडी हो चुका है। बिंग बिंग ने कहा बिल्कुल हो चुका है और जस्ट यही कहा उसके बदले में किडनैपर्स ने कि हम दोबारा फ़ोन करेंगे और ये कहकर उसने फ़ोन फिर से रख दिया। किडनैपर्स अच्छे से जान रहे थे कि अगर वो इससे ज़्यादा लंबे टाइम तक बात करेंगे तो ऑब्वियसली वो ट्रेस हो जाएंगे। सत्रह अप्रैल की शाम को भी एक बार फिर से किडनैपर्स का फोन आया और अब की बार उन्होंने एक एड्रेस दिया कि हाँ तुमको इस एड्रेस के ऊपर पाँच मिलियन यूएस डॉलर्स लेकर पहुंचना है, हम तुम्हारी बेटी को लेकर वहीं पर पहुंच रहे हैं। पुलिस वालों ने तुरंत प्लान बनाया कि हम तुम्हारे साथ सिविल वर्दी में एक टैक्सी के अंदर चलेंगे, मतलब कि टैक्सी ड्राइवर की ड्रेस डालकर हमारा एक ऑफिसर आपके साथ बैठेगा, आप उस टैक्सी में बैठकर सीधा उस जगह पर जाएंगे और वहीं पर आप पैसों की अदला बदली करेंगे, हमारा डिटेक्टिव उन्हें देख लेगा या फिर पकड़ लेगा, जैसा भी मौका लगेगा, और तुम उसके साथ वापस आ जाना। अब बेशक ये प्लान तो पुलिस वालों ने बना लिया, लेकिन ये प्लान किसी और के माइंड में भी तो चल रहा होगा। नहीं, किडनैपर्स नहीं, मीडिया वाले। अब जैसे ही वो टैक्सी इस घर से बाहर निकली, बिंग बिंग उसके अंदर बैठी हुई थी, सामने वो डिटेक्टिव टैक्सी चला रहा था। अब आप सोच कर देखिए, टैक्सी एक अकेली टैक्सी नहीं, पूरा काफिला बन चुका था। आगे पीछे मीडिया वालों की गाड़ियां इस टैक्सी को चेज कर रही थी, पूरा का पूरा लाइव सारा कुछ ये चीज टीवी के ऊपर दिखाई जा रही थी और वो टीवी किडनैपर्स भी देख रहे थे कि हाँ कैसे बिंग बिंग अपने साथ पूरा का पूरा काफिला लेकर, जन सैलाब लेकर आ रही है उनको रैंसम मनी देने के लिए, रंगदारी देने के लिए। और कुछ मीडिया वाले तो इससे भी एक स्टेप आगे जा चुके थे, उनको ये लग रहा था कि कहीं वो इस गाड़ी के अंदर रहते हुए उसको फिल्मा ना पाए तो क्यों ना इसको एयर से फिल्माए, इसको हवा में फिल्माए। लगभग तीन मीडिया चैनल्स के हेलीकॉप्टर्स भी उस टैक्सी के ऊपर मंडराते हुए साथ चल रहे थे। जहां ये पूरी मीटिंग होने वाली थी वहां उस पोजीशन के ऊपर मंडरा रहे थे कि हाँ जैसे ही बिंग बिंग बाहर निकलेगी वो उसको फिल्माएंगे। यानी कि ये सारा कुछ एक मूवी चल रहा था क्या? लिटरली वहां इतने सारे कैमरे लगे हुए थे, तो क्या कोई किडनैपर्स इन मीडिया वालों के सामने उनसे फिरौती लेगा क्या? हाँ जी हाँ जी, लाओ मैं स्माइल कर रहा हूँ, तुरंत फिरौती दो और मेरी सारी की सारी खबर अच्छे अच्छे तरीके से हर पोज में मीडिया चैनल्स के ऊपर चला दो। बिंग बिंग की टैक्सी उस लोकेशन पर पहुंच चुकी थी और काफ़ी घंटों तक इंतजार करने के बाद भी अब रात भी आधी बीत चुकी थी, अभी तक भी किडनैपर्स कोई नहीं आए। ऑब्वियसली उनको आना भी नहीं था क्योंकि सब कुछ उन्होंने लाइव देख ही लिया होगा कि हाँ बिंग बिंग ये चीज़ ये ड्रेस पहनकर पहुंची है। नहीं नहीं यहाँ तो नहीं जाना, यहाँ ठीक नहीं रहेगा, अभी वहाँ सारे बाबूजी खड़े होंगे, छोड़ो इस चीज़ को। अगला दिन आ चुका था। अगले दिन फिर से सुबह सुबह यानी कि अठारह अप्रैल के दिन फिर से एक बार फ़ोन बजा बिंग बिंग के घर का लैंडलाइन बजा और जैसे ही बिंग बिंग ने उठाया तुरंत एक बार फिर से मीटिंग प्लान सेटअप किया गया कि अब की बार हम लोकेशन बताएंगे बाद में, पहले तुम ताइपे शहर के चारों तरफ घूमते रहना, हम अपने आप तुमको लोकेशन बता देंगे कि कहाँ पर तुमको रुकना है और कहाँ पर पैसा देना है। एक बार फिर से सारा प्लान रेडी हो चुका था। पुलिस वालों का एक डिटेक्टिव ड्राइवर बनकर वो ड्राइवर वाली ड्रेस डालकर टैक्सी रेडी कर चुका था और एक बार फिर से बिंग बिंग अपने साथ पाँच मिलियन यूएस डॉलर से भरा हुआ बैग लेकर उस टैक्सी के अंदर बैठ चुकी थी। अब जैसे वो बैठी, अब फिर से ना सिर्फ यहाँ पे एक टैक्सी चल रही थी बल्कि पूरा का पूरा काफिला चल रहा था। घर के बाहर निकलते ही वो टैक्सी सीधा उस काफिले के साथ मिल गई। उस पूरे काफिले के अंदर एक टैक्सी ही सबसे छोटी गाड़ी, सबसे अजीब सी, सबसे सस्ती सी गाड़ी लग रही थी। बाकी सारी की सारी गाड़ियां, उनके ऊपर कैमरे लगे हुए थे, उनके ऊपर माइक्स लगे हैं, एंटीनाज लगे हैं। वो पूरा का पूरा सीन फिल्माते हुए इस ताइपे शहर के चारों ओर ये लोग घूम रहे थे। बेचारी बिंग बिंग रात तक उस टैक्सी में बैठकर घूमती रही कि कहीं से तो कोई क्लू मिले कि कहां पर रुकना है, कहां पर पैसा देना है, कहां पर साओयन को वापस लेगी।
रात तक बेचारी बिंग बिंग उस टैक्सी में बैठकर पूरे ताइपे शहर के चारों ओर घूमती रही, लेकिन कोई भी क्लू उसको नहीं मिला, किसी भी किडनैपर ने उसकी टैक्सी को नहीं रोका। क्यों? क्योंकि वो ना सिर्फ टैक्सी को रोकता बल्कि वो पूरे काफिले को रोकता। बेचारी बिंग बिंग अपने साथ अपना पैसा लेकर वापस अपने घर पहुंच चुकी थी और आने वाले छह दिनों तक अब कोई भी कॉल किडनैपर्स की तरफ से नहीं आया। तेईस अप्रैल के दिन सुबह सुबह एक बार फिर से बिंग बिंग के घर का लैंडलाइन बजा और जैसे ही बिंग बिंग ने वो लैंडलाइन फोन उठाया, सामने से किडनैपर ने फिर से एक बार दबी हुई आवाज़ में यही कहा कि तुमको अब की बार घर के पास ही मौजूद एक स्टेडियम में आना है और उस स्टेडियम के अंदर तुम ये ध्यान रखना कि कोई भी तुम्हारे साथ ना हो, तुम अकेली ही आओगी, कोई टैक्सी नहीं, कोई न्यूज़ रिपोर्टर नहीं, कोई पुलिस वाला नहीं, कुछ भी नहीं, तुम अकेली और तुम्हारे साथ पाँच मिलियन यूएस डॉलर्स अगर तुमको तुम्हारी बेटी वापस चाहिए है तो। ये कहकर उसने फ़ोन रखा। अब फिर से एक प्लान रेडी हो चुका था, मीटअप करना था। अब जैसे ही बिंग बिंग अपने साथ वो सारा तामझाम लेकर निकली, पुलिस वाले तो ऑब्वियसली उसको डिटेक्टिव रहकर दूर दूर से वो उसको देख रेख कर रहे थे, लेकिन ये भाऊजी मीडिया तो उसके साथ साथ लेकर कैमरा चल रही थी। अब की बार फिर से वो पहले ही स्टेडियम में पहुंचकर अपना एंगल रेडी करके बैठे हुए थे कि हाँ, इस गेट से बिंग बिंग मैडम अंदर एंटर होंगी तो ये एंगल तो बहुत अच्छे से मिलना चाहिए। वो एंगल पूरा का पूरा लाइव चल रहा था देश के हर टीवी चैनल के ऊपर। बेशक उस दिन भी बेचारी बिंग बिंग को अपनी बेटी यानी कि साओयन नहीं मिली, उस दिन भी कोई मुलाकात किडनैपर्स के साथ नहीं हो पाई। बट अभी तक जितने भी नंबर्स इन कॉल करने के लिए किडनैपर्स ने इस्तेमाल किए थे, पुलिस वालों ने उन सभी नंबर्स की डिटेल निकलवाई और उन्हीं नंबर से पुलिस वालों को तीन आदमियों का पता लगा कि हाँ, जिन नामों के ऊपर ये रजिस्टर्ड हैं, ये नाम वाले व्यक्ति तो पुरानी हिस्ट्री लेकर बैठे हैं, ये तो बहुत ही पुराने पापी हैं, इनका तो लंबा चौड़ा रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। जिसमें से सबसे पहला लिन चेन चैन, दूसरा चैन चैन सिंह और तीसरा गाओ थमीन। तो पुलिस वालों को बस यही शक था कि इन्हीं तीनों का हाथ हो सकता है साओयन को किडनैप करने में, और हो सकता है अभी तक इन्होंने साओयन के साथ कुछ कर ना दिया हो, तो जल्दी से जल्दी इन तीनों को पकड़ना पड़ेगा ताकि वो साओयन को सही सलामत वापस घर ला सकें। चौबीस अप्रैल के दिन एक बार फिर से बिंग बिंग के घर का लैंडलाइन बजा और जैसे ही बिंग बिंग ने भागकर वो फोन उठाया, अब की बार पीछे से कोई दबी हुई आवाज़ नहीं आई, कोई आदमी नहीं बोल रहा था, बल्कि एक वो आवाज़ आई जिसको वो बहुत टाइम से सुनती आ रही थी। वो आवाज़ किसी और की नहीं बल्कि बिंग बिंग की बेटी साओयन की ही थी और वो बहुत बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रही थी, चिल्ला रही थी, अपनी जान की भीख मांग रही थी। वो बार बार उन किडनैपर से बोल रही थी कि मुझे मत मारो, मुझे जिंदा रहना है, मुझे मेरी माँ के पास जाना है, मुझे छोड़ दो। चार दिन और बीत चुके थे, यानी कि अट्ठाईस अप्रैल का दिन आ चुका था। अभी तक चौदह दिन बीत चुके थे साओयन को किडनैप हुए, अभी तक साओयन का कोई अता पता पुलिस वालों को नहीं लगा। बट अट्ठाईस अप्रैल के दिन दोपहर के टाइम पर ताइपे शहर के ड्रेनेज सिस्टम में जो ड्रेनेज टैंक लगाया गया था, उसी के अंदर काम करने वाले लोगों को एक बहुत ही अजीब सी चीज़ दिखी। जी हाँ, कुछ चीज़ थी जो उस ड्रेनेज टैंक में भरे हुए पानी के ऊपर तैर रही थी। तो जैसे ही उन लोगों ने जाकर उस पानी को क्लोजली देखा तो वो हैरान हो गए। ये चीज़ कुछ और नहीं बल्कि एक लाश थी और ये लाश किसी और की नहीं बल्कि बिंग बिंग की बेटी साओ येन की ही थी। और जैसे उन लोगों ने उस लाश को पकड़कर बाहर निकाला, वो लाश बहुत ज़्यादा भारी। क्यों? क्योंकि उसके साथ जिम में जो जिनसे बॉडी बनाते हैं वो डंबल्स भी साथ में बांधे गए थे ताकि ये लाश अच्छे से नीचे डूब जाए। बट फूलने के बाद वो लाश ऊपर आ चुकी थी, उन डंबल्स को भी वो साथ ही ले आई ऊपर। उस लाश को जैसे ही उन लोगों ने देखा तुरंत ही पुलिस वालों को बुलाया। पुलिस ने आकर तुरंत ही साओ येन के लाश को कब्जे में लिया और उसको तुरंत ही हॉस्पिटल भेजा पोस्टमार्टम करवाने के लिए। और जैसे ही पोस्टमार्टम की रिपोर्ट पुलिस वालों के सामने आई, पुलिस वालों के होश उड़ चुके थे, क्योंकि वो जो चीज अभी अपने सामने देख रहे थे वो उसके ऊपर विश्वास ही नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि अभी चौदहवां दिन चल रहा था जब साओ येन की लाश मिली थी, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ था कि साओ येन की मौत तो ग्यारह दिनों पहले ही हो चुकी है। मतलब जिस टाइम पर वो किडनैपर्स बिंग बिंग से पैसा मांग रहे थे उस टाइम पर साओ येन जिंदा ही नहीं थी। लेकिन अभी चौबीस तारीख को तो फोन आया था, उसमें तो बिंग बिंग को अपनी बेटी रोती हुई सुनाई दे रही थी, चिल्लाती हुई सुनाई दे रही थी, मदद मांग रही थी अपने आप को बचाने के लिए। तो ये चीज कैसे पॉसिबल थी? तो असल में इन लोगों ने यानी कि किडनैपर्स ने बेचारी साओ येन की आवाजों को पहले से ही रिकॉर्ड कर लिया था। जिस दिन उसको किडनैप किया था उसी दिन उसको मार मार कर उसका ये हाल किया, उसी दिन उसकी आवाजों को रिकॉर्ड किया ताकि वो सबूत के तौर पर आगे उसकी माँ बिंग बिंग को सुना सकें। सिर्फ फोन के ऊपर दूर से ही वो उसके स्पीकर के अंदर चलाकर वो आवाजों को सुना सके और बिंग बिंग को लगे कि हाँ उसकी बेटी अभी भी जिंदा है, अभी भी अपने आप को बचाने के लिए भीख मांग रही है। सोच कर देखिए आप यहाँ पर ये किडनैपर्स किस लेवल के थे। खैर इसके अलावा पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर ये चीज़ भी सामने थी कि हाँ भयंकर टॉर्चर बेचारी सोलह साल की लड़की साओ येन के साथ किया गया है। उसके शरीर को जगह-जगह से अलग-अलग चीज़ों से काटा गया है। बहुत सारी जगहों पर तो बहुत बड़े-बड़े चीरे लगाए गए थे और ना सिर्फ चीरे लगाए गए थे, पता नहीं क्यों बट साओ येन के शरीर से उसके लीवर को भी खींचकर चीर कर बाहर निकाला गया और उसके अंदर भी चीरे लगाए गए, बहुत ही परफेक्ट स्लाइस लगाए गए थे उसके लीवर के अंदर। अब ये काम क्यों किया गया ये अभी तक पता नहीं चला। खैर इसके अलावा भी साओ येन के साथ गैंग रेप जैसे कांड को भी साथ ही में अंजाम दिया गया और उसके बाद ही बेचारी साओ येन की जान ली गई। अब ये मीडिया किस हद तक उस टाइम पर गिर चुकी थी, आज जो गिरी हुई है ये तो उसका भी एक अलग लेवल है। लिटरली जिस दिन बेचारी साओ येन की लाश मिली थी, जिस हालत में मिली थी, उसी हालत में फोटोज क्लिक की मीडिया वालों ने, और ना सिर्फ क्लिक करी बल्कि अगले ही दिन न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर सबसे बड़ी फोटोज बेचारी साओ येन की अलग-अलग एंगल्स के साथ थी, जिसके अंदर उसका पूरा शरीर कटा-फटा और उसको भी ब्लर तक नहीं किया गया। सारी की सारी असली फोटोज उसी न्यूज़पेपर के अंदर छाप दी गई इन मीडिया वालों ने, सिर्फ इसलिए ताकि उनकी टीआरपी बढ़े, लोग उनको ज़्यादा से ज़्यादा देखें। और उनमें से एक अखबार ने तो ये हेडलाइन तक लिखी हुई थी, they tore up the cheque, मतलब कि किडनैपर्स के लिए तो बेचारी साओयन एक पाँच मिलियन डॉलर्स का चेक ही थी जिसको वो कभी भी कैश करवा सकते थे बिंग बिंग से। लेकिन यहाँ हेडलाइन में लिखा हुआ था they tore up the cheque, मतलब कि उन्होंने किडनैपर्स ने अपने ही चेक को फाड़ डाला, यानी कि मार डाला। जैसे ही साओयन की लाश मिली थी उसी दिन से बिंग बिंग के घर के बाहर बहुत सारे न्यूज़ रिपोर्टर्स अपना माइक ले लेकर खड़े थे कि हाँ अब तो हमें बिंग बिंग से एक personal one to one interview करना ही है, प्लीज़ हमें एक बार तो बिंग बिंग से मिलने दो, एक बार तो उसकी आवाज़ सुनने दो। अब ये ना सिर्फ रिपोर्टर सड़कों पर थे बल्कि पूरा का पूरा देश ही अब सड़कों पर आ चुका था, साओयन के लिए इंसाफ मांग रहा था कि हाँ अब ताइवान सेफ नहीं रहा, क्योंकि 1990 से लेकर 1997 का वो टाइम था ताइवान के लिए जब वहां पर क्राइम तकरीबन तकरीबन 80% बढ़ चुका था। ताइवान में रहने वाले हर सात में से एक व्यक्ति के साथ कोई ना कोई क्राइम हो रहा था, या तो उसके साथ कोई रॉबरी होती या फिर उसका असॉल्ट होता, ये सारी चीजें वहां हो रही थी। तो इन्हीं सब चीजों से छुटकारा पाने के लिए पूरा का पूरा ताइवान देश साओयन के लिए इंसाफ मांग रहा था, क्योंकि उन्हें पता था कि अब की बार अगर एक्शन हो गया तो ये देश आने वाले बहुत सारे सालों के लिए सुरक्षित दोबारा से हो जाएगा। अब ऑब्वियसली पब्लिक की डिमांड की वजह से पुलिस वालों के ऊपर प्रेशर बन चुका था कि इन तीनों किडनैपर्स को जिनके नाम उन्होंने लिए हुए हैं, लिंग चाओ और शैन, इन तीनों को जल्दी से जल्दी गिरफ्तार करे और जल्दी से जल्दी इनको सजा दिलवाएं। इसके अलावा पुलिस को यह भी ऑर्डर मिल चुके थे कि अगर वो इन तीनों को कहीं भी देख भी लें तो पहले इनको गिरफ्तार करने की कोशिश करें, अगर ये गिरफ्तारी नहीं होते या फिर ये कोई बाधा डालते हैं तो तुरंत ही इनको गोली मारकर इनका वहीं मर्डर कर दें। पुलिस वालों ने पूरे देश के अंदर एक बहुत बड़ा मैन हंट चलाया और मैन हंट के अंदर पुलिस वालों ने हर वो संदिग्ध जगह के ऊपर छापे मारे जहां उनको लग सकता था कि हाँ यहां पर ऐसा कोई रह सकता है, कोई भी ऐसा कांड करने वाला व्यक्ति, उस हर जगह के ऊपर छापा मारा। तो पुलिस वालों को इन तीनों में से एक चैन, इसकी वाइफ चांगसू चैन जिसका नाम था, उस चांगसू के बारे में पता लगा कि हाँ वो वहां पर रहती है। तो पुलिस वाले सीधा अपना तामझाम उठाकर चाऊ चाऊ करते हुए सीधा चांगसू चैन के घर पर पहुंच चुके थे। और जैसे ही उसके घर के अंदर वो घुसे तो पुलिस वालों को एक बहुत ही अजीब सी चीज वहां पर फील हुई। क्यों? क्योंकि जैसे वो उस घर की तलाशी ले रहे थे तो उनमें से एक कमरे की दीवारों के ऊपर बहुत सारा खून लगा हुआ था और ये खून जैसे ही पुलिस वालों ने टेस्ट करवाया तो ये खून किसी और का नहीं बल्कि साओ येन का ही था। पुलिस वालों को अब समझ आ चुका था कि इन तीनों लोगों ने किडनैप करके बेचारी साओ येन को इस घर के अंदर रखा जो ताइपे शहर के बिल्कुल पास ही में मौजूद, आउटस्कर्ट्स में मौजूद था, उसकी इस घर के अंदर रखा और इसी घर के अंदर उसका मर्डर भी किया गया। और ये सारी चीज़ें इस शैन की वाइफ चांगसू चैन को पता थी कि इस घर के अंदर सब कुछ क्या चल रहा है। पुलिस ने तुरंत ही चांगसू चैन को गिरफ्तार कर लिया, वहां लेकर आए, उससे पूछताछ करने लगे कि आखिर बताओ कौन-कौन था। उसने तीनों नाम वही लिए जो मैंने आपको पहले बताए, इन तीनों के नाम लिए, यही तीन उसने भी बताया कि हाँ इन तीनों ने ही सब कुछ किया है। अब पुलिस वालों को ये जानना था कि आखिर ये तीनों है कहाँ पर। अब आपको यहाँ पर लग रहा होगा कि ये केस यहीं पर खत्म हो जाएगा और पुलिस इन तीनों को गिरफ्तार कर लेगी, बाद में कोर्ट इनको सजा देगी, लेकिन नहीं, अभी तो केस शुरू हुआ है, अभी तो इस केस के अंदर बहुत कुछ होना बाकी है। आने वाले चार महीनों तक पुलिस वाले इन तीनों लोगों के पीछे पूरे देश के अंदर पड़े रहे, लेकिन इन तीनों का कोई भी सुराग नहीं लग पाया। और इन चार महीनों के अंदर इन तीनों ने मिलकर बीस से भी ज्यादा बार और भी बड़ी-बड़ी हस्तियों के या तो रिश्तेदारों को या फिर उन हस्तियों को ही किडनैप किया और उनसे रैंसम भी ली, उनसे फिरौती भी ली। और उन हस्तियों ने बाद में जब उनको छोड़ा गया, उन्होंने बाद में बताया कि हमको इन तीनों ने ही गिरफ्तार किया गया था। अब उनके पास बहुत मोटा पैसा आ चुका था, ऑब्वियसली फिरौती का पैसा उनके पास था और वो बहुत अच्छी जिंदगी जी रहे थे। और यही डर पुलिस वालों को था कि अगर उनके पास पैसा आया तो वो अपना रंग रूप बदल लेंगे और पुलिस वालों को उनको पहचानने में काफ़ी दिक्कतें होंगी। उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे का दिन आ चुका था और फाइनली पुलिस वालों को एक टिप मिली कि हाँ, इस घर के अंदर जो ताइपे शहर के ही आउटस्कर्ट्स में पुरानी बिल्डिंग्स के अंदर मौजूद था, उस घर के अंदर पुलिस वालों को टिप मिली कि इस घर के अंदर तीन संदिग्ध लोग छुपे हुए हैं, तो आप जाकर उस पर छापा मारिए। तो जैसे ही पुलिस वाले की गाड़ियां उस घर के आसपास पहुंची और उस गाड़ियों को सुनकर ही उस घर से फायरिंग की आवाज़ें भी आने लगी। पुलिस वाले अब कंफर्म हो चुके थे कि हाँ, इस घर के अंदर ही वो तीनों हैं, अब ये बचकर नहीं जाने चाहिए। अब जैसे ही उन्होंने सामने से फायरिंग करी, पुलिस वालों ने भी फायरिंग करनी शुरू कर दी और ये छह गोलियां पुलिस वालों के सीधा जाकर लिन को लगी। लिन वहीं पर मर चुका था और जैसे ही पुलिस वालों को लगा कि हाँ एक मर चुका है, बाकियों को तो पकड़ ही लेंगे अंदर जाके, लेकिन पुलिस वाले जैसे ही अंदर गए सब कुछ शांत हो चुका था और घर के अंदर लिटरली सब कुछ शांत था। लिन लिन मरा था, बाकी दो वहां से फरार हो चुके थे। पुलिस वालों ने तुरंत ही आठ सौ पुलिस वाले उस एरिया के अंदर फैला दिए, सिर्फ ढूंढने के लिए कि आखिर शैन और गाओ कहां पर गए, कहां गायब हो गए, उनको ढूंढो, किसी भी हालत में वो दोनों चाहिए, चाहिए ही चाहिए। बट इन दोनों का पता पुलिस वालों को नहीं लगा और आने वाले कुछ टाइम तक लगने भी नहीं वाला था। तकरीबन दो महीनों बाद तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे के दिन ये दोनों लोग ताइपे के ही एक हॉस्पिटल में गए और वहां जाकर सीधा डॉक्टर के मुंह के अंदर बंदूक डालकर उसको कहा कि तुम्हारे पास यहां पर कितना स्टाफ है। उस डॉक्टर ने अपने मुंह से बंदूक निकालते हुए कहा कि तुम लोग कौन हो और यहां क्या चाहते हो। इन दोनों ने सामने से पूछा कि तुम्हारे पास कितना स्टाफ है। उस डॉक्टर ने कहा कि यहाँ पर मैं, मेरी पत्नी और एक नर्स ही काम करते हैं, बाकी यहाँ पर कोई नहीं है। चैन और गाओ ने कहा दोनों को तुरंत बुलाओ। उस डॉक्टर ने अपनी पत्नी को भी बुला लिया, नर्स को भी बुला लिया। अब ये तीनों लोग यानी कि डॉक्टर का पूरा परिवार और वो नर्स अभी इस कमरे के अंदर मौजूद थे। इस गन पॉइंट के ऊपर ही इन दोनों किडनैपर्स ने इस डॉक्टर को कहा कि देखो हमारी प्लास्टिक सर्जरी करनी है और इस तरीके की प्लास्टिक सर्जरी करना कि जैसे हमें कोई पहचान ना पाए। अब इसी चीज़ का डर पुलिस वालों को भी था, आपको याद होगा पहले मैंने आपको बताया था। अब यही चीज़ ये लोग करने वाले थे। अब ऑब्वियस सी बात है, कोई भी डॉक्टर गन पॉइंट के ऊपर ये चीज़ सुनेगा तो ऑब्वियसली उसको वो चीज़ करनी भी पड़ेगी। डॉक्टर ने कहा कि देखो प्लास्टिक सर्जरी की बजाय मैं तुम्हारी आंखों के साथ कुछ ऐसा कर देता हूं कि कोई भी पुलिस वाला, कोई भी लोग तुम्हें पहचान नहीं पाएंगे। इसके अलावा मैं तुम्हारा रंग भी गोरा कर दूंगा या फिर किसी का dark कर दूंगा, जैसा भी तुम चाहो, तुमको कोई भी पहचान नहीं पाएगा। अब जैसी ये चीज़ इन दोनों ने सुनी तो हाँ कह दिया कोई दिक्कत नहीं है, प्लास्टिक सर्जरी में वैसे भी टाइम लगने वाला था, ये तो हमारे साथ जल्दी ही हो जाएगा।
इन दोनों ने उस डॉक्टर को कहा कि अभी कर दो। ये लिटरली उसी टाइम पर उसी कमरे के अंदर ऑपरेशन शुरू किया गया, इन दोनों ही किडनैपर्स की आंखों के साथ भी, इन दोनों के फेस के साथ भी, और तकरीबन तकरीबन डेढ़ से दो घंटों के अंदर वो ऑपरेशन खत्म हो चुका था और इन दोनों का रंग रूप पूरे तरीके से बदल गया। अब जैसे इन दोनों का रंग रूप बदला, डॉक्टर ने उन दोनों को देखकर कहा कि लो देखिए शीशे के अंदर, आप खुद देख लीजिए, आपको पहले अपनी शक्ल याद होगी, अब आप खुद देखिए, आपको कोई भी नहीं पहचान सकता। आप बाहर जाएंगे, आप पूरी दुनिया के लिए एक नए व्यक्ति होंगे, आपको कोई नहीं पहचानेगा। अब अपनी शक्लों को इस शीशे के अंदर देखते हुए दोनों समझ चुके थे कि हाँ, अब उनको कोई नहीं पहचानेगा, बट तीन व्यक्तियों के अलावा तो कोई नहीं पहचानेगा, ये तीन तो पहचान सकते हैं ना, डॉक्टर, उसकी पत्नी और वो नर्स। लिटरली इन दोनों ने उसी क्लिनिक के अंदर, उसी कमरे के अंदर जहां पर वो ऑपरेशन किया गया था, इन दोनों का उसी कमरे के अंदर डॉक्टर को भी गोलियां मारी, उसकी पत्नी को भी गोलियां मारी और उस नर्स को भी गोलियां मारी। तीनों की मौके पर ही मौत हो चुकी थी और ये दोनों लोग अब अपना रंग रूप बदल कर वापस फरार हो चुके थे। अब आप सोच कर देखिए, दोनों यानी कि शैन और गाओ, ये दोनों इतने कॉन्फिडेंट हो चुके थे कि इनको कोई नहीं पहचानेगा। और गाओ तो कुछ ज़्यादा ही कॉन्फिडेंट हुआ, वो तो सीधा अगले ही दिन मसाज करवाने के लिए वहीं के एक मसाज पार्लर में पहुंच गया। अब जैसे ही वो वहां पर पहुंचा, वहीं पर पेट्रोलिंग कर रहे एक पुलिस वाले ने उसको देखा और उसको थोड़ा सा शक हुआ। उसने जाकर उस गाँव को टोका नहीं, उसने जस्ट अपने टीममेट्स को बुलाया और कहा कि तुरंत यहाँ पर बैकअप भेजो। अब जैसे ही बैकअप वहां पर पहुंचा और तुरंत ही उस गांव को वहां पर उस पुलिस वालों ने देखा उस मसाज पार्लर के अंदर, तुरंत ही उसके ऊपर गोलियां चलानी शुरू कर दी। और जैसे ही गोलियां चलाई वो सीधा जाकर उसके दिमाग में लगी और गांव भी वहीं पर निपट चुका था। अब दो गए, एक रह चुका था। अब ये एक जो बचा है ये एक अलग ही बीमारी है। अब आप सोच रहे होंगे कि इतना सारा कुछ हो रहा था तो मीडिया वाले कहाँ हैं? मीडिया वालों ने तो लिटरली इस पूरे के पूरे केस को एक ब्लॉकबस्टर मूवी बनाकर रखा हुआ था। हर एक छोटे से छोटे स्टेप को वो पूरे के पूरे मीडिया में फ्रंट लाइन पर चला रहे थे। फ्रंट लाइन मीडिया जो बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल थे वही ये काम कर रहे थे, तो छोटे ऑब्वियसली करेंगे। हर एक अखबार के ऊपर कोई भी स्टेप होता तो वो सीधा सीधा हेडलाइन बनकर अखबार में फ्रंट पेज पर छप जाता। खैर, अब बचा हुआ चैन वो अपनी अलग ही जिंदगी जीने लगा। उसको पूरा कॉन्फिडेंस था कि अब उसको कोई नहीं पहचानेगा। लेकिन फिर भी जैसी वो अपने इस रंग रूप को लेकर, अपने मुखड़े को लेकर मार्केट में निकलता तो लोग उसको अजीब तरीके से देख रहे थे। बेशक उसको कोई पहचान नहीं पा रहा था, लेकिन उसको अजीब तरीके से देख रहे थे। ये चीज़ चैन को बहुत अजीब सी लगी और दिन आ चुका था 18 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे का। 18 नवंबर के दिन सुबह सुबह 4 बजे इसी ताइपे शहर के पॉश कॉलोनी में रहने वाले कर्नल मैकेग्नल और उसका परिवार जो उस घर के अंदर रह रहा था, इसी घर के अंदर 4 बजे सुबह सुबह चैन नाम का बाबूजी अब घुस चुका था। और ना सिर्फ घुसा, इसने एक एक व्यक्ति को गन पॉइंट के ऊपर एक ही कमरे के अंदर बंधक बना लिया। और ना सिर्फ बंधक बनाया, अब आगे तो बहुत कुछ होने वाला था। बंधक बनाने के सिर्फ एक घंटे के अंदर इस चैन ने मैकेग्नल की सबसे छोटी बेटी मेलोनी को फ़ोन दिया और कहा कि तुरंत ही सीएनएन वालों को फ़ोन करो और यहाँ पर बुलाओ कि मैंने तुमको बंधक बना लिया है और वो तुम्हारी पूरी की पूरी न्यूज़ को कवर करेंगे और बाद में ही यहाँ आगे बार्गेनिंग शुरू होगी। अब जैसी ये चीज़ मेलोनी ने फ़ोन करके सीएनएन वालों को बताई, तुरंत ही उन्होंने तो रिपोर्टर्स की गाड़ियाँ भेजने की बजाय सीधा हेलीकॉप्टर वहाँ पर भेजा कि जाओ इसकी रिपोर्टिंग करो। अब वो क्या ऊपर से करेगा, उसको भी तो नीचे उतरना पड़ेगा। अब वो उस घर के ऊपर मंडरा मंडरा कर रिपोर्टिंग कर रहा था, जो रिपोर्टर से वो बेचारे उस हेलीकॉप्टर के ऊपर लटक लटक कर उस घर से रिपोर्टिंग कर रहे थे कि आखिर इस घर के अंदर चल क्या रहा है। इस चैनल के ऊपर यह खबर चलने के बाद सभी चैनल्स के अलग अलग रिपोर्टर्स अब मौके पर पहुंच चुके थे और सारे के सारे रिकॉर्डिंग अब करने लगे, रिपोर्टिंग करने लगे, सॉरी। तो रिपोर्टिंग के चलते चलते अब पुलिस वाले भी समझ चुके थे कि ये चैन कुछ चाहता है, इस परिवार से चाहता है या फिर हमसे कुछ चाहता है या फिर कुछ और भी चाहता हो, हमें नहीं पता। अब इससे जाके पूछना पड़ेगा। तो पुलिस वालों की भी टीम मौके पर पहुंच चुकी थी। अब वो चैन के साथ बार्गेनिंग करने वाले थे, लेकिन अब आप सोच कर देखिए, मीडिया वाले फिर यहाँ पर बीच में इससे पहले कि पुलिस वाले कुछ बोल पाते, उनका मीडिया वालों का ही शोर इतना ज्यादा था कि पुलिस वालों की आवाज जो स्पीकर में बोल रहे थे वो उन तक पहुंच ही नहीं पा रही थी, यानी कि चैन सुन ही नहीं पा रहा था कि आखिर पुलिस वाले उनसे कुछ बात करना चाहते हैं। अब इस मीडिया वालों के शोर से ना सिर्फ पुलिस वाले परेशान थे, बल्कि अंदर मौजूद चैन और साथ ही में मौजूद मैकेग्नल का पूरा परिवार भी परेशान था, क्योंकि ना वो कुछ सुन पा रहे थे, ना वो बाहर खड़े पुलिस वाले कुछ सुन पा रहे थे। अब कर कोई कुछ भी नहीं सकता, शोर ही मीडिया वालों का इतना ज्यादा था। खैर, अब इस शोर को शांत करवाने के लिए खुद चैन ने मेलोनी को अपने साथ उठाया, अपने आगे खड़ा किया और सीधा बाहर बालकनी में लेकर गया और वो पुलिस वालों से बात करना चाह रहा था। अब जैसे वो मेलोनी को बाहर बालकनी में लेकर आया, अब यहाँ पर पुलिस वाले समझ चुके थे कि अच्छा मौका है घर के अंदर पीछे से एंटर करने का और अंदर ही वो सीधा इसको झप लेंगे। बाहर खड़े पुलिस वालों की टीम चैन से बातें करने में बिजी थी। दूसरी तरफ से दूसरी पुलिस वालों की टीम घर के अंदर पीछे वाले दरवाजे से घुस चुकी थी। अंदर घुसते ही सीधा पुलिस वालों ने पहले मेलोनी को बचाने की कोशिश करनी थी, क्योंकि ऑब्वियसली वही अब उसके कब्जे में थी। बाकी परिवार तो चलो दूसरी जगह पर मौजूद था, पुलिस वालों को नहीं पता कि आखिर बाकी परिवार है कहाँ पर। तो जैसे ही वो अंदर घुसे, सीधा कुछ पुलिस वाले ऊपर वाले फ्लोर पर गए जहां पर वो बालकनी का रास्ता था। तो जैसे ही उस चैन ने देखा कि पीछे पुलिस आ चुकी है, उसने तुरंत ही मेलोनी को घुमा दिया और इससे पहले कि पुलिस वाले कुछ करते, इतने में ही इस चैन ने खुद से गोलियां चलानी शुरू कर दी। अब गोलियां चलते देख पुलिस वालों को भी ऑब्वियसली गोलियां तो चलानी थी। पुलिस वालों ने भी दो राउंड फायर किए और वो दोनों के दोनों राउंड बेचारी मेलोनी के पेट में लगे। उसकी दो आर्टरीज लगभग लगभग उन शॉट से कट चुकी थी। इसके अलावा उसका पेल्विस, उसके अंदर से वो गोली क्रॉस करते हुए बाहर गई। मेलोनी को गोली लगते ही चैन उसको खींचकर सीधा उस कमरे के अंदर ले गया जिसके अंदर वो पूरा का पूरा परिवार बंद था। पुलिस वाले अभी भी कुछ नहीं कर पाए, उसको अरेस्ट नहीं कर पाए। पुलिस वाले खुद भी अब बाहर आ चुके थे। सोच कर देखिए, क्या वो सिर्फ गोली ही मारने गए थे उसको। चैन ने अपनी सबसे पहली डिमांड पुलिस वालों के आगे यही रखी कि मेरी जो पत्नी तुमने अरेस्ट की हुई है, एक तो सबसे पहले उसको छोड़ो और मेरी जो इन्वॉल्वमेंट है साओयन के केस के अंदर वो कोई भी नहीं है, मैंने उसके साथ कुछ भी नहीं किया, मेरा नाम उसके साथ मत जोड़ो, अगर तुम ये करोगे तो ही मैं पूरे परिवार को छोड़ूंगा वरना नहीं छोड़ूंगा। इसके अलावा मेलोनी की तो तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, अब तुम्हारे ऊपर है, तुम जितनी जल्दी इस चीज़ का निर्णय लोगे तभी मैं करूँगा। इसके अलावा मैं तुमसे डायरेक्ट बात नहीं करूंगा, मतलब मैं पुलिस वालों से डायरेक्ट बात नहीं करूंगा। इस देश का जो फ्यूचर प्रीमियर बनेगा, मतलब कि यहाँ पर जो अपना, मतलब कि हमारे भारत देश के अंदर जो प्रधानमंत्री जैसी पोस्ट होती है उसी दर्जे की पोस्ट ताइवान के अंदर प्रीमियर की होती है। अब फ्यूचर प्रीमियर जो बनेगा उसको यहां पर भेजो, उससे मैं बात करूंगा, उसी के साथ अब मैं नेगोशिएशन करूंगा। फ्यूचर प्रीमियर फ्रैंक को यह बात समझ आ चुकी थी कि हाँ उसको उठकर जाना ही पड़ेगा और उस किडनैपर से बात करनी पड़ेगी शैन के साथ। ऑब्वियसली फ्रैंक रात को दस बजे इस घर के अंदर पहुंच चुके थे और जैसे उन्होंने कदम रखा सबसे पहले उस चैन को यही कहा कि देखो जिसको गोली लगी है उसका इलाज करने दो, यानी कि मेलोनी को छोड़ दो, उस साथ ही उसके पिता जो कि अब बुजुर्ग हो चुके हैं उसको भी छोड़ दो, बाकियों को यहीं रख लो, उनके साथ हम बैठकर आराम से बात करते हैं। तो फ्रैंक के कहने पर चैन ने मेलोनी और उसके पिता यानी कि मैकेग्निल को दोनों को छोड़ दिया और उन दोनों को हॉस्पिटल के अंदर भर्ती करवाया जा चुका था। ये नेगोशिएशन अगले दिन तक चार बजे शाम तक चली, मतलब कि एक दिन से भी ज्यादा का टाइम ये चैन इस घर के अंदर रहा और उसने पूरे परिवार को बंधक बनाकर रखा। एक एक करके उसने फ्रैंक के कहने पर परिवार वालों को छोड़ दिया। इसके बाद उसने खुद से पुलिस वालों के आगे सरेंडर किया और पुलिस वाले उसको वहां से लेकर तुरंत ही अपने स्टेशन पर पहुंच चुके थे। तकरीबन सात महीनों तक ये चैन फरार रहा, उसके दोनों साथी पहले ही मारे जा चुके थे। अब ये अंतिम था जिसको साओयन केस के अंदर सजा दी जानी थी। चैन को सीधा ही कोर्ट द्वारा डेथ पेनल्टी दी गई क्योंकि उसने कांड ही ऐसे ऐसे किए थे डॉक्टर्स के साथ, साओयन के साथ बेचारी। तो ऑब्वियसली अब वहाँ के कानून को भी पब्लिक के अंदर ये दिखाना था कि हाँ उसका भी डर है और आगे आने वाले टाइम के अंदर ऐसा कोई कुछ ना करे, इसलिए यहाँ पर डेथ पेनल्टी ऑब्वियसली ज़रूरी थी और चैन को डेथ पेनल्टी की सज़ा सुनाई गई और इस डेथ पेनल्टी को अंजाम दिया गया 6 अक्टूबर 1999 के दिन। बट मरने से पहले चैन ने क्रिश्चियनिटी को अपना लिया था। उसने कहा कि मैं अब पूरी तरीके से बदल चुका हूँ, अगर मेरी सज़ा कम करना चाहो तो कोई कर भी सकता है, लेकिन इस केस को जानने वाले हर इंसान को पता था कि ये सिर्फ सिंपैथी के लिए कर रहा है, इसके अंदर से कुछ भी नहीं बदला। ऑब्वियसली अभी भी वैसा का वैसा ही है, इसलिए उसकी सज़ा को कम नहीं किया गया। 6 अक्टूबर 1999 के दिन उसको मौत के घाट उतार दिया गया। ये था वो पूरा कांड जिसने ताइवान देश को ना सिर्फ दहलाया बल्कि नए नए कानून भी इस कांड की वजह से बने पूरे देश के अंदर। सो, आप मुझे बताइए कि आपको इस पूरे के पूरे story के बारे में क्या कहना है, यहाँ पर आपको किसकी गलती सबसे ज़्यादा लगी और इस मीडिया वालों के बारे में आपको क्या कहना है, कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपको इस story से रिलेटेड, बैक story से रिलेटेड कुछ फोटोज़ और फुटेज चाहिए हो, अगर उनको देखना हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर मौजूद मेरे ब्रॉडकास्ट चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये मेरे इंस्टाग्राम आईडी, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप मुझे वहां पर फॉलो जरूर कर लें। खैर पिछली वीडियो का शाउट आउट सतविंदर को and comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।